Hello everyone, welcome to your YouTube channel Dear JUSTICE. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे U.P relatd जीके की, यानी कि जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान, जो कि U.P के उत्तर प्रदेश की सभी वैकेंसीज़ के लिए, चाहे वो U.P ट्रिपल एस सी की हो, U.P पीएससी की हो या U.P से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम होगा तो उसमें U.P SPECIAL काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं उत्तर प्रदेश की हिस्ट्री के बारे में। उत्तर प्रदेश का जो पहले नाम था वो 1836 में उत्तर पश्चिमी प्रांत था। 1877 में उत्तर पश्चिम प्रांत आगरा एवं अवध। 1902 में संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध हो गया। 1937 में केवल संयुक्त प्रांत हुआ और फाइनली 24 जनवरी 1950 से उत्तर प्रदेश कहा जाने लगा। 24 जनवरी को ही उत्तर प्रदेश दिवस के नाम से भी जाना जाता है। प्रदेश की राजधानी अट्ठारह यानी 1858 तक आगरा थी। 1858 से 1921 तक इलाहाबाद रही, जो कि अब प्रयागराज है। 1921 से लखनऊ आंशिक थी 1921 से, और 1935 में पूर्णतः लखनऊ राजधानी बन गया। राज्य का पुनर्गठन हुआ है 1 नवंबर 1956, फर्स्ट नवंबर 1956। राज्य का विभाजन हुआ है 9 नवंबर 2000 को, ये इम्पोर्टेंट है, जिसमें U.P से 13 जिलों को काट करके उत्तराखंड बनाया गया था। उत्तर प्रदेश दिवस 24 जनवरी को बन-, अ, मनाया जाता है। राजकीय भाषा U.P की है अ, 1947 से हिंदी थी फर्स्ट, एंड 1989 से उर्दू को सेकेंडरी भाषा के रूप में मान्यता प्रदान की गई है। राजकीय चिन्ह की बात की जाए U.P के तो एक वृत्त यानी कि एक गोले में दो मछली, एक तीर धनुष ए, और ये चिन्ह जो है वो 1938 से स्वीकृत किया गया है। राजकीय वृक्ष जो है वो अशोक है। राजकीय खेल हॉकी है। राजकीय पशु बारहसिंघा। राजकीय पुष्प पलाश है, जिसे कि 24 जनवरी 2011 से मान्यता प्रदान की गई है। राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच। ये पाँचों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और ये ऊपर U.P का सिंबल वाला भी, ये भी इम्पोर्टेंट है। प्रदेश में का जो विधानमंडल है वह द्विसदनात्मक है। प्रदेश में लोकसभा सदस्यों की संख्या 80 है। प्रदेश में राज्यसभा सदस्यों की संख्या 31 है। प्रदेश में विधानसभा सदस्यों की संख्या 404 है, जिसमें से 403 निर्वाचित होते हैं और एक मनोनीत एंग्लो इंडियन होते हैं। राज्य में विधान परिषद सदस्यों की संख्या 100 है। विधानसभा में सुरक्षित सीटों की संख्या एटी नाइन है, जिसमें से एटी फाइव एस सी की है और चार एस टी की हैं। लोकसभा में सुरक्षित सीटों की संख्या है सेवनटीन। प्रदेश के मंडलों की संख्या है अट्ठारह दिस इज़ इम्पॉर्टेंट. अट्ठारहवां मंडल जो बना है वो अलीगढ़ है, जो कि 2008 में बनाया गया है। प्रदेश में जिलों की संख्या है सेवेंटी फाइव। प्रदेश में तहसीलों की संख्या है थ्री फिफ्टी। इसकी लिस्ट काफ़ी लंबी है but I will read the important one only, जिसको पूरा पढ़ना हो वो पॉज करके देख सकता है। सर्वाधिक मतदाताओं वाला विधानसभा क्षेत्र है गाज़ियाबाद। सर्वाधिक सबसे कम मतदाताओं वाला विधानसभा क्षेत्र है आर्यनगर। सब मैक्सिमम और मिनिमम नंबर वाले इम्पोर्टेंट होते हैं। सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला है प्रयागराज, बारह सीटें हैं यहाँ पे। सबसे कम विधानसभा सीटों वाला जिला है श्रावस्ती, यहाँ पे एक है। प्रदेश का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र जनसंख्या के अकॉर्डिंग है उन्नाव। प्रदेश का उच्च न्यायालय है इलाहाबाद में, जिसकी की बेंच लखनऊ में भी है। न्यायिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र लखनऊ में है, 1986 में बनाया गया था। प्रदेश का सबसे बड़ा मंडल है लखनऊ, कानपुर, मेरठ, जिसमें छः छः ज़िले हैं। और प्रदेश का सबसे छोटा छोटे मंडल छोटा मंडल है मिर्ज़ापुर, आजमगढ़, बस्ती, झांसी व सहारनपुर, जिसमें कि तीन तीन ज़िले आते हैं। प्रदेश में जिला कारागारों की संख्या 57 है। प्रदेश में कुल केंद्रीय कारागार हैं पाँच पाँच, जो कि हैं आगरा, बरेली, फतेहगढ़, वाराणसी और नैनी। प्रदेश में उप कारागार की संख्या है दो, एक है महोबा में और एक है देवबंद में। प्रदेश का पहला केंद्रीय कारागार है बरेली 1837 से। और संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान लखनऊ में है 1940 में बनाया गया था। प्रदेश में फास्ट ट्रैक कोर्ट है 242, उच्च न्यायालय में कुल न्यायाधीश हैं 160। देश का सबसे पुराना उच्च न्यायालय है इलाहाबाद उच्च न्यायालय, जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय जो कि 1866 में बनाया गया था, इस्टेब्लिश हुआ था। प्रदेश में आर्थिक मामलों के विशेष न्यायालय हैं लखनऊ, आगरा, बरेली, मेरठ और वाराणसी में। प्रदेश में पारिवारिक न्यायालय यानी कि फैमिली कोर्ट की स्थापना की गई थी 1984 में। प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री, ये सारी लाइन्स इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट ऑफ U.P. प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे पंडित गोविंद वल्लभ पंत। प्रथम राज्यपाल थी श्रीमती सरोजनी नायडू। प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी। प्रदेश की द्वितीय महिला मुख्यमंत्री थी सुश्री मायावती। वर्तमान मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, जो कि ईयर 2017 से अब तक हैं। प्रदेश का प्रथम विधानसभा अध्यक्ष हैं, हैं राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन।
इसके आगे हम क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में देखेंगे। उत्तर प्रदेश को कितने राज्यों की सीमाएँ स्पर्श करती हैं? तो उत्तर प्रदेश को आठ राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की सीमा स्पर्श करती है। उत्तर प्रदेश किस प्राचीनतम भूखंड का एक भाग है? This is important one. Gondwana land का भूखंड का ये एक भाग है। उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है? तो यहाँ की जो जलवायु है वह है समशीतोष्ण उष्णकटिबंधीय जलवायु। Now here comes the next one. Uttar Pradesh में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो यहाँ पे जलोढ़ मिट्टी मैक्सिमम पाई जाती है। भावर क्षेत्र की मृदा कैसी होती है, यानी कि सॉइल कैसी होती है? सो it is ककरीली पथरीली वहाँ की मिट्टी होती है। उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा साधन नलकूप है। This is the important one. Uttar Pradesh को कितने कृषि जलवायु प्रदेशों क्षेत्रों में बांटा जाता है? तो ये नौ हैं। चने का सर्वाधिक उत्पादन होता है बुंदेलखंड क्षेत्र में। गेहूँ के उत्पादन में प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो U.P stands first in the production of wheat, U.P का पहला स्थान है। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नकदी फसल यानी कैश क्रॉप है गन्ना, शुगर केन। आंवला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध जो जगह है वो है प्रतापगढ़। आलू निर्यात यानी एक्सपोर्ट जोन कहा जाता है आगरा को। अमरूद के लिए प्रशिक्षण एवं प्रयोग केंद्र कहाँ है? तो ये है इलाहाबाद में, जो कि अब प्रयागराज हो गया है। उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है। This is these are the important one. गेहूँ, गन्ना, आलू, दुग्ध, आम, आंवला, अमरूद, मसूर। गेहूँ मीन्स वीट, गन्ना मीन्स शुगर केन, आलू एवरीवन नोज, पोटैटो, दुग्ध is milk, आम is mango, amla is gooseberry and अमरूद is guava and masoor I don't know, masoor is a kind of is a dal. ऊपरी गंगा नहर कहाँ से निकलती है? तो ये निकलती है हरिद्वार के पास गंगा के दाहिने किनारे, दाहिने stand for right, right end से निकलती है। बाण सागर बांध एवं नहर परियोजना कितने राज्यों की संयुक्त परियोजना है? These are the important one. तो ये तीन राज्यों की है संयुक्त परियोजना। पहला है हमारा Uttar Pradesh, second is MP Madhya Pradesh and third one is Bihar. Uttar Pradesh की सबसे लंबी नहर कौन सी है? सबसे लंबी नहर है शारदा नहर। रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है बेतवा नदी पर। मिर्जापुर का कंजराहट क्षेत्र प्रसिद्ध है चूना पत्थर के लिए। I think चूना पत्थर stands for limestone, you guys can cross check it. Loknayak Pakshi Vihar स्थित है बलिया में। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में बारहसिंघा की कौन सी दुर्लभ प्रजाति पाई जाती है? तो यहाँ मिलती है सेवरन डुआलिसी। यमुना एक्सप्रेस वे किन के बीच है? तो ये है आगरा ग्रेटर आगरा और ग्रेटर नोएडा के बीच में। देश की तीसरी रेल कोच फैक्ट्री स्थापित की गई है रायबरेली में। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था?
ये हुआ था पटियाली कासगंज में। प्रख्यात सूफी संत कवि संत कवि संगीतज्ञ अमीर खुसरो ने किस वाद्य यंत्र का आविष्कार किया था? तो इन्होंने किया था सितार का आविष्कार। संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश का प्रथम संगीत महाविद्यालय है। This is the most important Bhatkhande Hindustan Sangeet Mahavidyalaya जो कि लखनऊ में ही है। ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का संबंध है बनारस घराने से। शाकंभरी देवी मेले का आयोजन किया जाता है सहारनपुर में। चौरा चौरी किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है गोरखपुर में। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव का आयोजन किया जाता है आगरा में। नैमिषारण्य तीर्थ किस जनपद में है? तो ये सीतापुर जनपद में है। प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मज़ार पर मेला लगता है। ये लगता है देवा शरीफ में, ये भी लखनऊ में है। कौशाम्बी में किन दो धर्मों का प्रसिद्ध तीर्थ है? तो ये दो जो धर्म है वो है एक जैन धर्म और एक बौद्ध धर्म। जौनपुर शहर की स्थापना किसने की थी? जौनपुर की स्थापना की थी फिरोज शाह तुगलक ने। किस नगर को भारत का शिराज कहा जाता है? ध्यान रखेंगे, जौनपुर इसका आंसर है। महर्षि वाल्मीकि आश्रम स्थापित है बिठूर में। विख्यात भारत माता मंदिर स्थित है वाराणसी में। इलाहाबाद स्थित एल्फ्रेड पार्क का नामकरण किसके नाम पर किया गया था? तो ये नामकरण किया गया था चंद्रशेखर आज़ाद के नाम पे। राज्य सरकार की आय का सबसे बड़ा स्रोत है व्यापार कर। प्रदेश में बॉक्साइट से एल्युमिनियम बनाने का कारखाना हिंडाल्को स्थित है रेणुकूट में। प्रदेश में सीमेंट के प्रमुख कारखाने हैं, एक है दादरी में, चुनार, चुर्क तथा डल्ला में। राज्य में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ पे है? तो यह लखनऊ में है। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय स्थित है लखनऊ में। बार भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है कानपुर में। नेक्स्ट is बौद्ध धर्म का पालन किस राज्य पालना किस राज्य को कहा जाता है? Answer is Uttar Pradesh. Gandhara एवं मथुरा कला केंद्रों का विकास कब आ, कब हुआ? तो ये हुआ था कुषाण काल में। कुषाणों की एक राजधानी पेशावर तो दूसरी राजधानी मथुरा है। Answer is Mathura. Next is Agra की स्थापना कब और किसने की थी? तो 1506 ईस्वी में सिकंदर लोधी ने आगरा की स्थापना की थी। फतेहपुर सीकरी एवं आगरा के किले का निर्माण कराया था अकबर ने।
आगरा का ताजमहल दीवाने आम, दीवाने खास तथा मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था शाहजहां ने। उत्तर प्रदेश के किस शहर के कांग्रेस अधिवेशन में प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू को बनाया गया? तो ये जो अधिवेशन था ये कानपुर का है 1925। I will make a separate video for the all the Congress अधिवेशन ऑर्गेनाइज्ड इन U.P. Chauri Chaura की घटना कब घटित कब घटी थी? तो ये हुई थी 5 फरवरी 1922 को। काकोरी षड्यंत्र केस कब हुआ था? सरोजनी नायडू वाला जो अधिवेशन था कानपुर का वो 1925 में हुआ था। काकोरी षड्यंत्र केस हुआ था 1925 में। चौरी चौरा की घटना कब हुई थी? ये हुई थी 5 फरवरी 1922 को। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? ये हुआ था कुशीनारा कुशीनगर में। हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन कहाँ किया था? तो इन्होंने एक किया था कन्नौज में और एक प्रयाग में। उत्तर प्रदेश में स्थित केंद्रीय विश्वविद्यालय की संख्या इस समय छः है। कुंभ 2019 की टैगलाइन है कुंभ चलो कुंभ चलो चलो कुंभ चलो। गरीब परिवारों की नवजात कन्याओं हेतु भाग्य लक्ष्मी योजना कब शुरू की गई थी? ये शुरू की गई थी 28 अप्रैल 2017 को। देश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है सिक्स लेन ग्रीनफील्ड एक्सवे, जिसकी जो लंबाई है वो है 302 किलोमीटर और ये आगरा से लखनऊ के बीच बनाया गया है। 5 अगस्त 2018 से मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन कर दिया गया है। सिक्स लेन वाला सबसे लंबा एलिवेटेड रोड है यूपी गेट के करहेडा राजनगर एक्सटेंशन गाज़ियाबाद रोड की लंबाई 10.30 किलोमीटर है, जिसपे कि एवरेज स्पीड जो है उसकी वो है 80 किलोमीटर पर आवर्स, यानी 80 किलोमीटर प्रति घंटा। वर्ष 2018 में उत्तर प्रदेश के किन दो शहरों का नाम प्रयागराज व अयोध्या किया गया था? तो प्रयागराज नाम रखा गया था इलाहाबाद का और अयोध्या नाम रखा गया था फैज़ाबाद का। So this is about some facts about the U.P. Next videos में हम और इसके बारे में जानेंगे। Thank you so much. Till then keep learning and keep growing. Thank you so much.